हेलो दोस्तों स्वागत आप से जिए मैं चैनल दारीय लिस्टीडी के लब में दोस्तों हाई कोड ने आपके लिए बहुत बड़ी खुसकवरी लिखा लिए दोस्तों जो बच्चे ओनलाइन एक्जाम नहीं दे पाएते हैं आप वह ओफलाइन एक्जाम दे पाएंगे आते हैं बता तो मैं आपको पुरी जानकारी तो हाई कोड ने बोला है दोस्तों दिल्ली उचिनाले इन्हें सौंबार को दिल्ली विस्विदाले को निर्देश दिये कि वह अंतिम वर्ष के इसनातक चात्रों की चोदा सितंबर से बहुती ग्रूप से परिक्षा सुरू कर इसाले दोस्तों दिवय चात्रों को ठैने और उनके परिवान और उनके तरीकों पर काम करें यह कोड ने बोला है दोस्तों जो जो लोगडाउन चान देली चोड़के चले गए त्ली चात्रों के फोर डिवय आयम की वेवस्दा करें जो बहुतिक रूप से परिक्षा में बैठेंगे यानि दोस्तों हाई कोट ने बोला है जो ओनलाइन एक्जाम नहीं दे पाए और जो बच्चे ऑफ-लाइन मौर में बैठना चाहते हैं उनका पता लगा है नायमूर्ति हीमा कोली और नायमूर्ति सुब्रा मन्यम परसाथ की पीट ने कहा आपको डिव आपको पता लगाना होगा कि दिवाक्षांतर कहा है उन्हें यात्रा के लिए प्रयाप नोटिस देना होगा यानि हाई कोट ने जो हाई कोट के जो नायमूर्ति थे उन्होंने कहा है डिव को कि उनका पता लगा है दिवाक्षांतर होगा और उन कर रहे वरिस्ट अधिवक्ता सचिन्दक्ता ने कहा कि इस संबंद वे विश्ज ते निद्देश जारी करने होंगे तैं़ दोस्तों को प्रमी यह उर्गाटा ने कहा कि-खास प्रिष्टती राजिका दर्त्यों है और बहुत फ्रेश्डब्याइड देने काफी कटना ही होगी यानि दोस्तों जो ट्यू की और से पहर भी कर रहे थे उन्होंने बोला कि दिवांग चात्रों को काफी कटना ही होगी क्योंकि होस्टल अभी भी बंद हैं और दिल्ली पहुंचकर वे कहां ठेहरेंगे उनके साथ इस समय उचित परिवान विवस्ता भी पिलर्द नहीं तो यह डियू की और से बोला गया है कि वह कहां ठेहरेंगे और परिवान की विस्ता भी दि EVERYएutji ने कहाई बउला थे और उनके ठेरो परिवान इत्यादी के तौर तरीकों पर काम करें तो उन्हों नेताब कर दे कर दोरो के डैंजे तक आथ और वासर के वह पकर मियंद्य कर विस्यू करते हान जान दो आख और सुरू करने वाला था ऑफ-Line प्रेक्षा नो करने वाला था उसकी डेट बताईगी कि वह 20 सितमब्र से और आख्ञाम सुरू करने वाला था या ड्यू कि उसे बोला है इस पर अडालत ने परिक्रिया तेज करने और आठ सितंबर से परिक्षा को आयुद करने के लिए सुजाओ दिया यानि अदालत की ओर से दोस्तों बताया गया है कि बीस तारी के जगा आठ सितंबर से आप ऑफलाइन परिक्षा शुरू करें अपनी विसे विद्दाले की ओर से पेस हुए अन्य वकील मौहिंदर रुपाल ने इस पर कहा कि वे परिक्षा सुरू करने के लिए 31 अगस्त से कम से कम दो सब्सक्राइब सकता है यानि डू की ओर से जो वकीले उन्होंने का कि हमें दो जब आपके ऑपन बुक एक्जाम खतम होंगे 31 अगस्त को उसके बाद उन्हें दो सब्सक्रा का समय चाहिए कि बच उसने एक निजी विसेवदाले में इसनातर कोष के लिए अफजिन किया है तो यह दोस्तों उनकी वकील की तरफ से बोला गया है दोस्तों डू ने बोला है कि जो आट सितंबर से हाई कोड ने बोला है तो डू ने बोला है कि स्टाप बहुत कम है और इस समय स्टाप भी नह योग UGC ने कोई ऐसा परमर्स या निर्देस दिया है कि विस्विदाले परिक्षा पूरी होने तक अस्थाई परमाण पत्र के लिए दवाब ना बनाए तो दोस्तो अदालत ने इस पर डिव से पूछा कि यूजी सी ने कोई ऐसा निर्देश जारी जारी किया है कि असले परमड़ पत्र के लिए बिच्चों पर दबावना बनाएं कि उस्तिति इस पष्ट करने का निजदेश दिया आया का कि यह वह उनके चात्रों का बश्ष दिदाओं पर रहें तो अदालत ने दोस्तों साब बोला है करी ती और दोस्तों एक और आपको information बता ज़यता हूं कि आप जो आपके copy check होंगी वह electronic तरीकों से check की जाएंगी जो आपके open book एक्जाम हो रहे हैं दोस्तों तो यह electronic तरीके से check चैक करी जाएं यह दालत की उप्यों से